हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।
जय माँ इंद्राक्षी। इंद्राक्षी धाम में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्मदिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज का पंचांग 4 अक्टूबर सन 2020, दिन रविवार, आश्विन माह, कृष्ण पक्ष, संवत 2077, तिथि द्वितीया, नक्षत्र अश्वनी, राहु काल 4:30 से 6, दिशा शूल पश्चिम दिशा। आज दर्शकों हम तीन ग्रहों की युति का फल बताते हैं। कई बार हमारी जन्म पत्रिका में तीन ग्रह बड़ी अशुभता लेकर के आते हैं और जब ये तीन ग्रह ऐसी स्थिति में यदि किसी भी जातक की जन्म पत्रिका में होंगे तो कहीं ना कहीं उसके जीवन जीवन में काफ़ी नकारात्मक स्थिति रहेगी और कहीं ना कहीं उसके जो कार्य शीघ्र नहीं बनेंगे उसमें विलंब होगा। अब हमारे नौ ग्रह होते हैं। नौ ग्रहों में सूर्य, चंद्र और राहु, कितने ग्रह बताए हमने? तीन, सूर्य, चंद्र और राहु। यदि ये तीन ग्रह आप अपनी पत्रिका खोल के देखना, कहीं आपकी पत्रिका में तो ऐसा नहीं है, बच्चों की खोल करके देखना। आप सबसे पहला जो पत्रिका में लगन चार्ट होता है, बेसिक चार्ट जो होता है, वो किसी के ऊपर भी तो लिखा भी होता है लगन पत्रिका या जन्म पत्रिका, पहला ही पेज जिसमें कुंडली की एक निशानदेही बनी होती है, उसको आप खोल करके देखना। ये इसलिए समझा रहा हूँ क्योंकि हर व्यक्ति इन चीज़ों को नहीं जानता। तो आप ये देखना, जो सबसे ऊपर का खाना होता है, सबसे ऊपर वाला, बीच का खाना उसको कहते हैं, वहां से आप गिनना 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 तक, आपको समझ में आ जाएगा। तो ये तीन ग्रहों की युति यदि आपकी पत्रिका में कहीं भी हो, वहीं चंद्रमा बैठे हों, उसी खाने में राहु बैठे हों, उसी खाने में सूर्य बैठे हों, चंद्र ग्रहण दोष, सूर्य ग्रहण दोष, पितृदोष और भी कई प्रकार के दोष इस प्रकार की युति से उत्पन्न हो जाते हैं। अमावस्या का समय आ जाता है, अब यदि किसी बच्चे के पंचम भाव में ये स्थिति हो, उसकी बुद्धि को बेडोल करेंगे, जो उस बच्चे की बात होनी चाहिए वो बात नहीं आएगी, उसकी एजुकेशन में फ़र्क पड़ेगा। बड़े व्यक्ति के भी साथ ऐसा होगा, और ऐसा यदि गोचर स्थिति में भी होता है कई कई बार तो वो भी गड़बड़ होता है। हालांकि चंद्रमा बहुत लंबे समय तक एक भाव में नहीं रहते हैं, एक राशि पर नहीं रहते हैं, दो सवा दो दिन के आसपास ही चंद्रमा टिक पाते हैं, दो दिन मान लें, लेकिन वो दिन दो कई बार व्यक्ति बड़े डिप्रेशन से में आ जाता है अगर पंचम भाव में ये युति है। जन्म से किसी भी व्यक्ति की जन्म पत्रिका में यदि द्वितीय भाव में ये स्थिति है, धन नहीं रुकेगा, सदैव वो व्यक्ति ऋणी रहेगा या अल्प धन के साथ जीवन को जिएगा। कुटुंब की स्थिति डामाडोल रहेगी और उसकी वाणी का जो प्रभाव होगा वो प्रभावहीन वाणी होगी उसकी। ग्रहों का इतना बड़ा असर हमारे जीवन के ऊपर आता है। बहुत व्यक्ति कहते हैं इन ग्रहों का इन ग्रहों का असर वहाँ नहीं आता, इन ग्रहों का असर जापान में नहीं आता, लंदन, अरे भाई सब जगह आता। सारी सर, सारे ही संसार में सभी लोग सुखी नहीं हैं। आप चाहे किसी भी कंट्री की बात करें, सुख और दुख ये गाड़ी के दो पहिए हैं, ये हर जगह है। धूप छांव संसार में सर्वत्र है, हर जगह है। तो कहने का भाव, भारत में ये बहुत शानदार विद्या है। क्या दुख विदेशों में नहीं है? विदेशों में भी लोग बहुत परेशान हैं, इंडियन नहीं, वहाँ के अपने लोग भी बहुत परेशान हैं, ऐसा कुछ नहीं है। क्यों? सभी का जीवन सुखी हो जाएगा तो दुख किसे मिलेगा, और सभी दुखी हो जाएंगे तो सुख की प्राप्ति किसे होगी? तो ये तो जीवन में सुख दुख तो मेरे दर्शकों सबके साथ लगा रहता है। कोई तन से दुखी, कोई मन से दुखी, कोई धन से दुखी, थोड़े थोड़े तो सभी दुखी होते हैं। अब ये स्थिति आपकी कुंडली में होगी, कहाँ पर? द्वितीय भाव में दिक्कत, तृतीय भाव में तो दिक्कत, चतुर्थ में होगी वाहन, नौकर चाकर, प्रॉपर्टी, बहुत सारी चीज़ों में कमी आ जाएंगी। प्रथम भाव में यह स्थिति होगी, व्यक्ति नकचढ़ासा हो जाता है, तनिक सी बात हुई नहीं और उसे आवेग आ जाता है, गुस्सा आ जाएगा, या उस व्यक्ति की फेस वैल्यू गिरती चली जाएगी। कई बार किसी व्यक्ति की फेस वैल्यू इतनी अच्छी होती है, जाकर के खड़ा हो जाए वो काम कर लेता है, करा लेता है, और कई बार फेस वैल्यू ऐसी होती है जो काम होने वाला होता है वो भी रुक जाता है।
तो कहने का मेरा भाव यही है, अब किस व्यक्ति की कुंडली में किस भाव में ये स्थिति है, और किसी के नहीं भी, ऐसा नहीं है कि सबके ये ऐसी स्थिति होगी, तो किसके भाव में ऐसी स्थिति है और किसके नहीं है, ये सारी चीज़ें समझी जाती हैं, ये सारी चीज़ें देखी जाती हैं। इसीलिए मेरे दर्शकों, यदि जीवन में कोई बड़ी निराशा आप झेल रहे हैं, बड़ी कोई समस्या से आप दूषित हैं, ग्रसित हैं, तो ऐसी स्थिति में ये ग्रहों का दोष कैसे दूर हो, किसी मर्मज्ञ को अपनी जन्म पत्रिका ज़रूर दिखा लें, ताकि ये समस्याएं किसी भी तरीके से दूर हो सकें। और ऐसा नहीं है अगर किसी बच्चे के जन्म में ही ऐसी स्थिति है तो उसके बहुत सारे अच्छे अच्छे उपाय होते हैं, और वो यदि वो उपाय उसकी मम्मी, उसके पापा या उसके परिवार से कोई भी करता है तो वो समस्याओं से बाहर अवश्य निकलेगा। आइए दर्शकों, समय हो चला है आज की ध्यानमाला से जुड़ने का। आज की ध्यानमाला में जुड़ते हैं भगवान भैरव से।
ॐ करकलितकपाला कुण्डली दण्डपाणिस्तरुणतिमिरनीलो व्यालयज्ञोपवीति क्रतुसमय सपर्याद् विघ्नविच्छेद हेतुर्जयति बटुकनाथा सिद्धिदा साधकानां। जयति बटुकनाथा सिद्धिदा साधकानाम्। ॐ देव्यराज्यसेव्यमान पावनाग्रिपङ्कजं व्यालयज्ञसूत्रमिन्दुशेखरं कृपाकरं नारदादियोगवृन्दिवन्दितं दिगम्बरं काशिकापुरादिनाथ कालभैरवं भजे। भानुकोटिभास्वरं भवाब्धितारकं परं नीलकण्ठमीप्सितार्थदायकं त्रिलोचनं कालकालमम्बुजाक्षमक्षशूलमक्षरं काशिकापुरादिनाथ कालभैरवं भजे। शूलटङ्कपाशदण्डपाणिमादिकारणं श्यामकायमादिदेवमक्षरं निरामयं भीमविक्रमं प्रभुविचित्रताण्डवप्रियं काशिकापुरादिनाथ कालभैरवं भजे। भुक्तिमुक्तिदायकं प्रशस्तचारुविग्रहं भक्तवत्सलं स्तमस्तलोकलोकविग्रहं भूतसङ्गनायकं विशालकीर्तिदायकं काशीवासलोकपुण्यपापशोधकं विभुं नीतिमार्गकोविदं पुरातनं जगत्पतिं काशिकापुरादिनाथ कालभैरवं भजे। काशिकापुरादिनाथ कालभैरवं भजे।
ध्यान करें, भगवान भैरव का आशीर्वाद हम सबके ऊपर बरस रहा है। ओम बोलते हुए नेत्र खोलें, सामान्य हो जाएं। देखो दर्शकों, इसीलिए कहा जाता है कि आपके परिवार में खास तौर से बच्चों की जन्म पत्रिका वैदिक रूप से बनी होनी चाहिए, ताकि आने वाले खराब वक्त को हम बचा सकें, आने वाले अशुभ समय को हम किसी भी तरीके से उसके कष्ट को कम कर सकें। कोई भी ज्योतिषी वक्त को नहीं टाल सकता, लेकिन कुछ न कुछ उसको हल्का करने का उपाय दे सकता है, उसे बर्दाश्त करने का उपाय दे सकता है और कोई ना कोई उसका तरीका निकाला जा सकता है। बरसात होगी, उसे नहीं रोका जा सकता, लेकिन हम लोग छाता ले लेते हैं ना, अम्ब्रेला, तो हम कुछ हद तक, बहुत हद तक अपना बचाव उस बरसात से कर लेते हैं। उसी प्रकार से ज्योतिष में उपाय होते हैं कि हमारा बचाव हो जाता है। वक्त में जो लिखा है, भाग्य में जो लिखा है, होनी तो अटल है, होके रहती है, लेकिन वो आसानी से निकल जाती है और आने वाले समय की पहले ही सूचनाएं मिल करके उसकी हम रोकथाम कर लेते हैं। इसीलिए अनेकों बार जिन लोगों ने हमसे परामर्श लिए हैं, तो किसी के राहु, मंगल, अनेकों प्रकार के ग्रह कई बार कमज़ोर होते हैं, उसकी हम विशेष पूजाएं, विशेष शांति भी बता देते हैं कि भाई ये चीज़ आप इसके लिए करा लेना। डॉक्टर भी हमें हमारा चेकअप करते हैं, हमें बता देते हैं कि भाई ये चीज़ आप करा लेना, ये ऑपरेशन करा लेना, ये ये ट्रीटमेंट या ये मेडिसिन, ताकि आने वाला समय में आपको दिक्कत ना आए। बस वैसे ही ज्योतिष है। तो इसलिए भगवान ना करे किसी की कुंडली में ऐसा योग हो, यदि है तो उसका उपचार किसी से ज़रूर पूछ लीजिएगा, नहीं तो जीवन के लंबे समय तक वो चीज़ हमें तंग करती रहती है। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय माँ इंद्राक्षी।
आपने कहा कि शरीर में कोई परेशानी हो, दैहिक दैविक भौतिक तापा, राम राज नहीं काहू व्यापा। इसके बाद मैंने उसका जप शुरू किया और धीरे धीरे मेरे को अच्छा लगने लगा और मैंने कहा कि अब पंडित जी से कैसे जुड़ूं, क्या जुड़ूं, तो मैंने कहा कैसे करूं। मैं बोली ईश्वर अगर सही है, माँ भगवती की मेरे पर कृपा है, तो ज़रूर मेरा कोई ना कोई रास्ता निकलेगा। तो ये सारी चीज़ें मेरे को ईश्वर की कृपा से आपका साथ मिला और मेरे अंदर की श्रद्धा थी जो मैं आपसे जुड़ी सनातन धर्म के प्रति, और हमने जहाँ जन्म लिया है उस धरती के ऋण को हमको अदा करना है, इसलिए आपके चरणों में मैं।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना न भूलें।